एपिसोड की शुरुआत में लीका नैम को साइड में ले जाती है बात करने के लिए। वहाँ पे ना वो बहुत ही सीधी सादी बन रही थी। वो उसे कहती है पायु ने हमें बताया कि तुम दोनों रिलेशनशिप में हो, कंग्रेचुलेशन। नैम उसे thanks बोलती है। लीका उसे कहती है तुम्हें नहीं लगता है कि पायु थोड़ा सा ज़्यादा ही रिच है तुम्हारे कंपेयर में, तो थोड़ा सा चेंजेस तुमको अपने में लाना चाहिए। भले ही वो बोलता नहीं है लेकिन तुम्हें सोचना चाहिए ना कि वो सोचता तो होगा, वो इतने बड़े बड़े पार्टीज़ में जाता है, अब तुम उसके साथ ऐसे बन के जाओगे तो सूट नहीं करेगा ना। बट नैम कहती है कि पायु ने तो मुझे इस बारे में कभी कुछ नहीं बोला। लीका उसे कहती है वही तो, वो बेचारा कहाँ से ही बोलेगा, अभी अभी तुम लोग रिलेशनशिप में आओ, तुम्हारा भी तो फ़र्ज़ बनता है उसके बारे में सोचने के लिए। पता नहीं ये खुरापाती लड़की अब कौन सा नया प्लान बना रही थी। लंच के टाइम पे नैम आती है लंच करने के लिए, तो वहाँ पर मैं उससे पूछ रही होती कि क्या बात है, क्या चल रहा है तुम दोनों के बीच, बड़ा साथ में ऑफिस आए थे। वहाँ पर कुछ खास नहीं बताती है नैम और अंदर लंच करने के लिए चली जाती है। लंच करते टाइम भी उसके दिमाग में वही लीका वाली बातें चल रही होती है। वो खोई खोई सी थी तो पाई उससे पूछता है कि क्या हुआ, क्या चल रहा है तुम्हारे माइंड में, कोई प्रॉब्लम है? नैम कहती है नहीं कोई प्रॉब्लम नहीं है, सब ठीक है, वर्क रिलेटेड थोड़ा सा इशू है। अगले सीन में हम लोग देखते हैं कि जो लियो की आंटी होती है ना, ये खड़ूस आंटी, उसे पता चल जाता है कि उसकी मॉम ने उसके हस्बैंड से बहुत सारे पैसे लिए थे। वो उस पर चिल्लाने लगती है अपने हस्बैंड के कि तुमने मुझे बताया क्यों नहीं, इसकी माँ ने इतने सारे पैसे लिए, इसीलिए यहाँ पर काम कर रही है, और तुमने सोचा कैसे कि पैसे दिए बिना तुम यहाँ से रिज़ाइन करके चली जाओगी। अब से जिस दिन तक तुम मेरे पैसे नहीं देने वाली हो ना, मैं एक एक दिन तुम्हें टॉर्चर करूँगी। लियो कहती भी है कि मैं पैसे लौटा दूँगी, बट वो खड़ूस औरत कुछ भी नहीं सुनती है। यहाँ पे उसके अंकल उसे सॉरी बोलते हैं अपने वाइफ के बिहेव के लिए, और यहाँ पर ना ये बीम को ज़्यादा ही सीधा साधा बन के कहता है कि तुम जाओ आराम करो, मैं अपनी मोम से बात करने का कोशिश करता हूँ। बट उसके जाते ही ना उसके अकाउंट शीट में कुछ कुछ गड़बड़ी कर देता है और पैसों का घपला कर देता है। ये बहुत बड़ा प्रॉब्लम आगे जा कर के क्रिएट करने वाला है। कुछ सोचते हुए लियो बाहर निकलती है और वो कांटेक्ट करने के लिए सोच रही थी पावीन को। काफ़ी कुछ सोचने के बाद वो उसे कॉल करती है और मिलने के लिए बोलती है। नेक्स्ट सीन में हम लोग देखते हैं कि अपने प्लान के हिसाब से लीका नैम को शॉपिंग कराने के लिए लेकर के जाती है और बहुत से बड़े वाले मॉल में वहाँ पर वो नाना से भी मिलती है। नाना उसे देख करके खुश हो जाती है। वो पूछती है कि वो लीका के साथ क्या कर रही है, तो लीका कहती है कि मैं तो बस इसे शॉपिंग कराने लेके आई थी। इसके बाद वो लोग शॉपिंग करने के लिए जाते हैं। नाना को तो लग रहा था कि लीका सच में काफ़ी अच्छी इंसान है। वहाँ पर एक दो ड्रेस नैम को पसंद भी आता है, लेकिन वो बहुत कॉस्टली था। एक ड्रेस उसे नाना चूज करती है, वो उसे प्राइस देख करके शॉक्ड हो जाती है, वो बहुत कॉस्टली था। इसके बाद वो लोग दूसरे शॉप में जाते हैं जहाँ पर लीका उसे बूट ट्राई करने के लिए बोलती है। हालांकि डिस्काउंट के बाद भी वो बहुत कॉस्टली था, लेकिन वो बस उससे ट्राई करने के लिए बोलती है तो वो उसका बात नहीं टालते हुए पहन लेती है। अब पहन तो लेती है लेकिन खोले कैसे, काफ़ी फिटिंग था। तभी वहाँ पर नाना पायु से बात करते हुए आ रही है कि पायु की कार ख़राब हो गई थी तो वो मुझे यहाँ पर रिसीव करने के लिए आ रहा है। अब नैम जल्दी जल्दी उस सैंडल को खोलने का कोशिश करती है लेकिन बूट खुलता ही नहीं है। तभी वहाँ पर पायु आ जाता है।
वो नाम को देख करके पूछता है कि वो यहाँ पर क्या कर रही है। लीका उसे कहती है कि मैं उसे अपने साथ शॉपिंग कराने के लिए लेकर के आई थी और कुछ नहीं। वहाँ पर पाई उसका हेल्प करता है सैंडल खोलने में और इसके बाद घर साथ जाने के लिए बोलता है। लेकिन लीका कहती है एक काम करो ना, तुम नाना को लेकर के जाओ, अभी मेरा और नाम का शॉपिंग हुआ नहीं है, हो जाएगा तो मैं इसे लेकर के आ जाऊंगी। वो नाम से पूछता है तुम ओके हो इस चीज़ से? नाम कहती है हाँ कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसके बाद वो लीका को लेकर के चले जाता है और फिर लीका नाम को ज़बरदस्ती बहुत सारी चीज़ें बाई करवाती है। अब बाई तो वो कर लेती है लेकिन बेचारी का बजट गड़बड़ा जाता है, मोस्टली उसकी सारी सेविंग्स ख़त्म हो जाती है। सारे कपड़े लेकर के जब वो घर पहुँचती है तो उसकी फ्रेंड नोंग पूछती है कि वाह बॉस ने इतने सारे गिफ्ट दिए क्या? नैम कहती है नहीं यार खुद ही खरीदना पड़ा, अब जितने मैंने सेविंग्स ख़त्म किए ना उस हिसाब से तो एक साल तक मुझे केवल नूडल्स ही खाना पड़ेगा। नोंग उसे समझाती है तुम खुद को क्यों बदल रही हो, उसने तुमसे प्यार किया था, तुम्हें चेंज होने की ज़रूरत नहीं है। नैम कहती है हाँ बात तो सही है, लेकिन मुझे लगा कि अगर मैं थोड़ा सा उसके स्टैंडर्ड से मैच कर पाऊँ तो अच्छा रहेगा।
अगले
सीन में लियो वेट कर रही होती है पवीन के आने का। पवीन आता है और वो लियो के बिना बोले ही अपनी कंपनी का एक इंटरव्यू लेटर लेकर के आया था। अपनी कंपनी के रेस्टोरेंट डिपार्टमेंट में एक्चुअल में लियो जॉब करना चाहती थी तो वो उसी के लिए वहाँ पर उसके लिए इंटरव्यू लेटर लेकर के आया था। ये देख कर के लियो काफ़ी खुश होती है और बोलती है कि बोलो बदले में तुम्हें क्या चाहिए। पवीन कहता है बस तुम thanks बोल दो उतना ही काफ़ी है। इसके बाद वो लोग वहाँ से बाहर निकलते हैं। घर जाने के बाद लियो अपने अंकल को बताती है कि वो रिज़ाइन करना चाहती है, बाकी रही बात पैसे की तो वो कमाने के बाद उसे दे देगी। अंकल कहते हैं कि मुझे तुम्हारी ज़्यादा फिक्र है, तुम जॉब का क्या करोगी, तुमने मॉम को ये बात बताया? लियो कहती है नहीं मॉम को तो अभी नहीं बताया है, कुछ दिनों बाद बताऊंगी। और हाँ एक कंपनी में मैं शेफ़ के लिए काम कर रही हूँ, एक महीने यहाँ काम करूँगी और फिर नोटिस पीरियड के बाद मैं जॉब छोड़ दूँगी। तो वो रेडी हो जाते हैं। वो वहाँ से बाहर निकलती है तो वहाँ पर बीम उसका वेट कर रहा था। बीम उससे काफ़ी अच्छे से बात करता है, वो उसे अपने बिहेवियर के लिए सॉरी बोलता है और इसके बाद कहता है अब तो तुम चली जाओगी, बहुत कम समय हमारे पास, फलाना ढिमकाना लेक्चरबाजी कर रहा होता है। लोगों को तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, बट हाँ धीरे धीरे वो उस पर ट्रस्ट ज़रूर करने लगी थी। अगली मॉर्निंग कॉस्टली वाला ड्रेस पहन करके मस्त मस्त रेडी होकर के नैम आती है। वो तो सोचती है कि पायो उसे देख करके उसका बड़ाई करेगा कि वह तुम कितना प्रिटी लग रही हो, बट पायो कहता है तुम थोड़ी स्ट्रेंज लग रही हो। खैर जो भी हो चलो ऑफिस चलो। वो लोग जल्दी जल्दी ऑफिस पहुंचते हैं तो रास्ते में मिलते हैं गीना से। गीना उसे देख करके हाय हेलो करती है और फिर पूछती है क्या हुआ बॉस, उस केस का आप लोगों ने उस दुकानदार को पकड़ा क्या? पायो कहता है अभी तो नहीं, बट हाँ जल्द ही पकड़ने वाले हैं। ये सुन करके गीना परेशान होने लगती है। उनके जाने के बाद वहाँ पर लीका उसे कॉल करती है। जब उसे मिलने के लिए जाती है तो वो उसे बहुत सारे पैसे ऑफर करती है और कहती है कि जो पिक्चर्स तुमने नैम के क्लिक किए थे, पुलिस जब उसे पकड़ के लेकर के जा रही थी, वो पिक्चर्स मुझे चाहिए और बदले में मैं प्रॉमिस करती हूँ कि तुम्हारा नाम इस केस में नहीं आएगा। अब पैसों की वजह से गीना का ईमान एक बार और बिक जाता है, वो और वो उसके साथ काम करने के लिए रेडी हो जाती है। अगले सीन में पावीन और पायु दोनों चेस खेल रहे होते हैं। पायु पावीन से पूछता है कि उस दुकानदार का क्या हुआ, पुलिस कुछ और आगे पता लगा पाई या नहीं। पावीन कहता है कि इस प्रोग्रेस पे है, हम लोग जल्दी ही उसे पकड़ लेंगे। लंच टाइम में नैम जब लंच करने के लिए आती है ना तो वो ड्रेस की वजह से काफ़ी अनकंफर्टेबल थी और ये चीज़ पायो नोटिस कर लेता है। वो उससे पूछता है कि तुम्हें जो चीज़ नहीं पसंद है तुम वो काम करने के लिए खुद को क्यों फोर्स कर रहे हो। नैम कहती है मुझे लगा कि शायद अगर मैं तुम्हारी तरह तुम्हारे बिजनेस के लोगों की तरह दिखूंगी तो तुम्हारे साथ घुलना मिलना ज़्यादा आसान होगा। पायो उसे समझाता है कि देखो ऐसा है ना कि मैंने तुमसे प्यार किया है, जैसे तुम थी ना उसी तरीके से मैंने तुम्हें पसंद किया है, तुम्हें खुद को बदलने का कोई ज़रूरत नहीं है और ना ही अपने आप को इतना परेशान करने का। ये सुन करके नाम खुश हो जाती है। बट कांड तो अब स्टार्ट होता है। लंच करने के बाद जैसे ही वो अपने ऑफिस में पहुंचती है ना, वहाँ पर वो पिक्चर्स लीक हो चुके थे। अब ये तीनों चमचे वो फोटोज़ दिखा करके नाम को पूछते हैं कि क्या सच में ये वही है। अब तो बहुत बड़ा कांड हो गया था, पूरे ऑफिस में देखते देखते ये बात फैल जाती है। सब लोग काफ़ी शौक थे। इधर जो और इन्वेस्टर्स थे वो आकर के पायु से पूछ रहे थे कि चल क्या रहा है। पायु से कहता है कि इसमें नैम की कोई गलती नहीं है, उस पर झूठा इल्ज़ाम लगाया गया था। बट वो लोग कहते हैं कि हमें उससे कोई मतलब नहीं है, इसकी वजह से कंपनी का नाम बहुत ज़्यादा बदनाम हो रहा है, जितना जल्दी हो सके इस केस को सॉल्व करो, अदरवाइज़ हमें नैम को जॉब से निकालना पड़ेगा। इधर नैम को भी जब पता चलता है तो वो जल्दी जल्दी जा रही होती है पायु से मिलने के लिए। उसे पायु की बहुत फिक्र हो रही थी। इन्वेस्टर्स के जाने के बाद वो पायु से मिलने के लिए जाती है और कहती है कि मैंने तो बहुत बड़ा कांड कर दिया ना। पायु उसे समझाता है और कहता है तुम परेशान नहीं हो, मुझे तुम पे भरोसा है, हम लोग जल्दी ही इस केस को सॉल्व कर लेंगे। नैम कहती है कि नहीं, मेरी वजह से तुम्हारा इतना लॉस हो रहा है, तुम्हारी कंपनी की बदनामी हो रही है। वो उसे हग करके रोने लगती है। तभी वहाँ पर पायु से मिलने के लिए लिका आ रही थी। वो उन दोनों को हग करते हुए देख करके जलने लगती है और कहती है कि तुम लोग कंटिन्यू करो, मैं बाहर तुम्हारा वेट कर रही हूँ। जब मैं नैम बाहर जाती है ना तब लिका उसे फुल ऑन टॉन्टबाजी करती है और कहती है आ गई एक और नया प्रॉब्लम लेकर के, बट कोई बात नहीं, पायु है ना तुम्हारे साथ, वो तो वैसे भी तुम्हारे पूरे रायते को संभालने का ठेका लेकर के ही रखा है, तो इस प्रॉब्लम को भी सॉल्व कर ही देगा। वो उसे फुल ऑन कमेंटबाजी करके वहाँ से चली जाती है। इसके बाद नैम अपनी फ्रेंड लोगों से मिलने के लिए जाती है, उसे सारा बात बताती है। सब उसे समझाते हैं परेशान नहीं होने, इस तरीके के केसेस ना तुरंत ऑफ मीडिया हो जाते हैं और पायु है ना वो इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर लेगा। वहाँ पर नैमली उसे पूछती है कि उसके लाइफ में क्या चल रहा है, तो वो बताती है कि फाइनली उसने उसकी कंपनी में इंटरव्यू देने का डिसाइड किया है। नैम वहाँ पे कहती है कि अगर तुम्हें मेरी कंपनी में जॉब मिल जाएगा और तुम वो घर से बाहर निकलोगी तो मेरे साथ आकर के शिफ्ट हो जाना। वो लोग फुल ऑन खुश हो रहे थे।
रात में जब लियो ये सब कुछ होने के बाद घर जाती है ना, तो वहाँ पर भीम उसे कहता है कि तुम जा ही रही हो, देखो मैंने तुम्हारे लिए गिफ्ट लिया है और आओ एक बार एक ग्लास मेरे साथ बस ड्रिंक कर लो। वो उसे पूरा फोर्स करने लगता है, तो लियो भी सोचती है कि चलो अब तो ये सुधर ही गया है, एक ग्लास ड्रिंक कर लेने में क्या ही जाएगा। वो उसका बात मान करके एक ग्लास ड्रिंक कर लेती है, बट उसे पता नहीं था कि भीम ने उसमें नींद की दवा मिलाई हुई है और उसे पीते ही उसे पूरा नशा हो जाता है, वो ढंग से चल भी नहीं पा रही थी। भीम उसे कहता है कि चलो मैं तुम्हें तुम्हारे कमरे तक छोड़ देता हूँ। लियो को अब तक उस पर पूरा ट्रस्ट हो गया था, तो वो उसका बात मान लेती है, लेकिन यही तो वो गलती कर देती है। अगली सुबह जब लियो की नींद खुलती है ना, तो वो नंगे पुंगे बेड पर पड़ी हुई थी, उसके कपड़े इधर उधर बिखरे हुए थे और साथ में एक प्रोटेक्शन का पैकेट और भीम का भी कपड़ा यहीं पर गिरा हुआ था। अब ये सब कुछ देख करके वो काफ़ी डर जाती है। वो ड्रेस पहन करके बाहर जाती है और भीम को मारने लगती है और कहती है कि तुमने ये सब कुछ जानबूझ करके किया है। यहाँ पर भीम गेम खेलता है और कहता है कि नहीं, हम दोनों बहुत ज़्यादा ड्रंक थे, मैंने ये सब कुछ जानबूझ करके नहीं किया है। यहाँ पर लियो पूरा रोने लगती है। थोड़ी देर बाद वो अपने आप को संभालती है और आज इंटरव्यू था उसके कंपनी में, तो इंटरव्यू देने के लिए जाती है। वो अभी जा ही रही थी कि वहाँ पर वो पवीन को उस शेफ से बात करते हुए देखती है। पवीन कहता है कि ये थोड़ी सी स्पेशल है, तो शेफ कहता है तो इंटरव्यू की क्या जरूरत है, मैं इसे ऐसे ही जॉब पर रख लेता हूँ। पवीन कहता है कि नहीं, आप एक बार इंटरव्यू ले लो। वो ना उन दोनों को बात करते हुए सुन रही थी। पवीन सोचता है अभी तक लियो आई क्यों नहीं, उसे तो आ जाना चाहिए था। वो पूरा कंफ्यूज थी कि उसे क्या करना चाहिए। अगले सीन में हम लोग देखते हैं पवीन पायु के साथ चेस खेलने के लिए जाता है और वहाँ पर उसे बताता है कि उस दुकानदार को पकड़ लिया गया है। और इसी पॉइंट पर हमारे वाला पार्ट यहाँ पर कंप्लीट होता है। आगे इस ड्रामा में क्या होगा जानेंगे हम लोग इस ड्रामा के नेक्स्ट पार्ट।